Hello everyone, welcome back to Basic and Applied Microbiology classes. I hope you all are doing good. So today I am going to share with you unboxing of microbial cultures. अगर आप मेरे रेगुलर सब्सक्राइबर या व्यूअर हैं तो आपको पता होगा मैंने कुछ टाइम पहले एक एनिमेटेड वीडियो डाला था जिसमें मैंने बहुत सारे कल्चर कलेक्शन सेंटर्स की इन्फॉर्मेशन दी थी कि इंडिया में अगर हम अपनी रिसर्च में इंटरेस्टेड हैं और हम Microbial cultures को परचेज करना चाहते हैं तो कौन कौन से कल्चर कलेक्शन सेंटर्स हैं जहां से हम कल्चर्स को मंगवा सकते हैं। ठीक है, तो ये आ, कुछ कल्चर्स हैं जो मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ। ये मैंने अपनी पोस्ट डॉक्टरल रिसर्च के लिए ऑर्डर किए हैं MTCC से। ठीक है, तो MTCC क्या है और ये कहाँ पर लोकेटेड है, तो again you can see here MTCC stands for microbial type culture collection and gene bank. ठीक है, ये जो है ये CSIR institute है, IMTECH institute of microbial technology, जो कि चंडीगढ़ में लोकेटेड है। ये इस कल्चर कलेक्शन फैसिलिटी को मेंटेन करते हैं। ठीक है, तो नाउ एक question can come in your mind कि ये कल्चर्स क्या मैंने वहाँ से बाय हैंड लिए हैं या कैसे प्रोक्योर किए हैं। तो ध्यान रखना है ये जितने भी कल्चर कलेक्शन सेंटर्स हैं मोस्ट ऑफ देम जो हैं हमें बाय हैंड कल्चर्स नहीं देते हैं। इसके लिए ऑनलाइन पोर्टल पे इनकी वेबसाइट पे जाके हमें रिक्वेस्ट डालना होता है और when we are going to make a request in order to make place the order of some cultures, तो वहाँ पे हमें क्या करना पड़ता है, जो भी हेड ऑफ the department है, डायरेक्टर हैं उस इंस्टीट्यूट के जहाँ पे अपनी हम रिसर्च वर्क कैरी आउट कर रहे हैं, उनका एक प्रॉपर MTCC का फॉर्मेट है, इमटेक का फॉर्मेट होता है, उस फॉर्मेट को फिल कर, करके वहाँ से अप्रूवल लेके जिस ऑर्गेनाइजेशन में हम रिसर्च कर रहे हैं then we need to upload that file on the MTCC website. Okay, और कल्चर का ऑर्डर प्लेस करने के मोस्टली फिफ्टीन डेज के बाद ही ये लोग हमें कल्चर सप्लाई कर देते हैं। Now again there is option, जब हम कल्चर मंगवाते हैं तो हम बाय स्पीड पोस्ट भी मंगवा सकते हैं या फिर हम ये कोरियर फैसिलिटी भी अवेल कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने जो दिया था शिपिंग वे जो मेरा था वो मैंने कोरियर से मतलब मंगवाए थे, तो कोरियर के लिए हमें थोड़ा सा चार्जेस और पे करने पड़ जाते हैं। और अगेन जब हम कल्चर मंगवाते हैं तो कल्चर का भी जो है वो again options are there. Culture हम एक्टिवेटेड फॉर्म में भी मंगवा सकते हैं जो कि स्लैंट पे होते हैं, अगार मीडियम पे ऑलरेडी होंगे, या फिर हम उन्हें कैसे मंगवा सकते हैं लायोफिलाइज्ड फॉर्म में, जिन्हें हमें मीडियम में डाल के रिवाइव करना पड़ता है। ठीक है, तो मैंने जो ये मेनली मंगवाए हुए हैं ये लायोफिलाइज्ड फॉर्म में कल्चर मंगवाए हुए हैं। तो let's see कि ये कल्चर्स कैसे आते हैं। यहाँ पर मेनली वो लोग हमारा एड्रेस डाल देते हैं। ठीक है, और आप ये देख सकते हैं ये इस टाइप का कुछ बॉक्स है जिसमें उन्होंने मुझे कल्चर जो है सप्लाई किए हैं। ठीक है, पंद्रह दिन लगाए हैं उन्होंने ऑर्डर देने में। और अब यहाँ पे हमारा जो है बिल लगा हुआ है, तो ये बिल हम again we can use it to claim for our contingency grant. ठीक है, तो अभी हम देखते हैं कि ये cultures किस फॉर्म में उन्होंने हमें प्रोवाइड किए हैं। So now I am going to open this box.
So inside this box you can see there is again a thermocol box, ठीक है। इस थर्माकोल बॉक्स में अगर हम बात करते हैं तो ये हमारे जो हैं ये cultures हैं यहाँ पर, ठीक है। तो अभी हम cultures को देखते हैं, cultures कैसे हैं। तो ये मैं यहाँ पे रिमूव कर रही हूँ। तो ये देखिए, मैंने जो स्ट्रेन्स ऑर्डर किए थे, मैंने फोर cultures ऑर्डर किए थे, ठीक है। तो फोर cultures थे और इसकी कॉस्ट मुझे अराउंड नाइन्टी फाइव हंड्रेड प्लस पड़ी है, ठीक है। मतलब लेस देन टेन थाउजेंड में ये मुझे फोर स्ट्रेन्स जो हैं उन्होंने प्रोवाइड किए हैं। तो इसमें एक कल्चर का cost around sixteen hundred seventy to eighteen hundred था I think, और उसमें फिर जीएसटी वगैरह लगा के तो ये कॉस्ट थोड़ा सा इंक्रीज हो जाता है, ठीक है। तो डिपेंडिंग ऑन that आप एक्टिवेटेड चाह रहे हैं, लायोफिलाइज चाह रहे हैं, तो just to show you I am going to open one culture for you and of course remaining will also be like this only, ठीक है। तो यहाँ पे हम इसको ओपन करते हैं। ये देखिए, जैसे मैंने ये कल्चर मंगवाया था तो यहाँ पे it looks like this. इसका नाम क्या है, ऑफ कोर्स नंबर क्या है, M T C C seven three six, ठीक है। तो M T C C again it is representing the culture collection centre, microbial type culture collection, और सेवन थ्री सिक्स क्या है, seven three six is the strain number, ठीक है। तो ये स्ट्रेन नंबर है एंड इन this way ये हमें क्या है, ये उन्होंने इस एम्पोल में या फिर इस ग्लास कंटेनर में मैं कह सकती हूँ, जो इसके ऊपर भी लिखा हुआ है बॉक्स के ऊपर, microbial cultures in glass containers, ठीक है। तो इस टाइप के कंटेनर्स में उन्होंने हमें क्या किया है, ये कल्चर प्रोवाइड किया हुआ है, ठीक है। And it is properly sealed, तो we need to break it and we need to revive it using nutrient agar medium, ठीक है। Then in addition to the box जो मैंने आपको दिखाया और जिसमें वायल्स दिखाई, ये पेपर भी एक इन्होंने हमें प्रोवाइड किया हुआ है। इस पेपर में सारी डिटेल्स है कि कौन से MTCC के स्ट्रेन नंबर हमने ऑर्डर किए हैं। Like I am going to zoom in here, you can see eight zero eight four eight three one seven. तो ये सब कल्चर मैंने ऑर्डर किए थे और यहाँ पे आप देख रहे हैं जैसे सेवन थ्री सिक्स मैंने आपको ओपन करके भी दिखाया था, ये बेसिलस सबटिलिस का है, ठीक है। तो ये इन्फॉर्मेशन हमें इस पेपर पे भी अवेलेबल है जो इस बॉक्स में है। And here you can see one more paper enclosed with the same paper, uh, is here. Uh, what is given over here, you can see culture activation का पूरा प्रोसीजर बता रखा है कि कैसे हमें इसे वायल को ब्रेक करना है and how we are going to activate it, right. तो रिवाइवल करने के स्टेप वाइज प्रोसीजर यहाँ पर मेंशन है, ठीक है, how to revive each strain. तो in this way you if you are interested you can also go for procuring your culture. I hope this unboxing will be useful for all of you. Thank you so much. Keep watching.